हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Knowledge sky पर। मैं हूं आपका दोस्त Amber Tiwari और रात साढ़े आठ बजे वाली क्लास है जो कि आप सभी को लाइव मिल रही है। तो यदि ऑडियो और वीडियो सभी को क्लियर है तो एक बार मुझे लाइव चैट के थ्रू जल्दी से नोटिफाई करें तो हम हमारी आज की क्लास जो है वो शुरू कर देंगे दोस्तों। <clears throat> तो दोस्तों यदि आपको ऑडियो और वीडियो बिल्कुल क्लियर समझ आ रहा है, किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आ रही है, तो एक बार हमें प्लीज़ नोटिफाई ज़रूर करें, है ना। ओके लेकर लाइव चैट में तो हम हमारी आज की क्लास जो है वो शुरू कर देते हैं। देखिए जैसे कि आप सभी को मालूम है, ऑलरेडी आप सभी के पास जो है टाइम टेबल पहुंच चुका है इस वीक का, इस वीक का शेड्यूल आप सभी के पास पहुंच चुका है। तो अकॉर्डिंग टू द शेड्यूल आज तो मंडे है, मंडे को आपकी जनरली हिस्ट्री की क्लास होती है, तो वही क्लास आपकी कंटिन्यू होने वाली है, ठीक है। तो आज जो आपकी क्लास है क्लास नंबर 32 है, जिसमें हम कंप्लीट स्पेक्ट्रम बुक को पढ़ रहे हैं। दो चार, जैसा कि मैंने प्रीवियस क्लास में बोला था कि लगभग चार क्लासेस और होने वाली है, तो यहाँ से दो से तीन क्लासेस ही आपको और मिलने वाली है और आपकी हिस्ट्री जो है वो ख़त्म हो जाएगी बहुत अच्छे तरीके से। तो दोस्तों आज की क्लास हम आगे बढ़ाएं उससे पहले मैं सभी को बताना चाहूँगा कि 9 नवंबर से जो 14 नवंबर का आपका वीक है, ये पूरा ये वीक एक टेस्ट वाला वीक है, ठीक है। इस पूरे वीक मैंने टेस्ट शेड्यूल करे हुए हैं, ठीक है। मिनी टेस्ट जो है वो थ्रू आउट द वीक चलने वाले हैं। कल से जो है टेस्ट शुरू हो जाएंगे आपके, तो कल से पूरे वीक जो है टेस्ट चलेंगे सभी को, ठीक है। टाइमिंग यही रहेगी साढ़े आठ से साढ़े आठ बजे वाली क्लास से, और जो टेस्ट होंगे आपके दोस्तों वो बायलिंगुअल होंगे, ठीक है गाइस। जितने भी टेस्ट होंगे आपके ये सभी के सभी टेस्ट बायलिंगुअल होंगे, ठीक है। मतलब दोनों भाषा में मिलेंगे आपको, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। तो किसी भी तरह की कोई दिक्कत किसी भी बच्चे को नहीं फेस करनी पड़ेगी यहाँ पर। यहाँ पर मैंने टाइम टेबल भी मेंशन कर दिया हुआ है 9 से लेकर 14 नवंबर को। यहाँ पर थोड़ा सा मिस मिस टाइप हो गया था, ये 9 9 9 लिख गया, तो आप यहाँ से समझ लेंगे 9, ये 10 है, ये 11 है, 12 है, 13 है, 14 एंड सो ऑन, ठीक है। इस तरह से ये पूरी शेड्यूलिंग है। तो यहाँ पर आपको पता तो चल ही रहा होगा दोस्तों कि हमारा जो टाइम टेबल है उसके अकॉर्डिंग आपको सारे के सारे जो है टेस्ट यहाँ पर अलॉट कर दिए गए हैं, ठीक है। तो चलिए आइए आगे बढ़ते हैं हम हमारी आज की क्लास में। तो आज की जो क्लास है बेसिकली आज की क्लास में हम देखने वाले कि किस तरह से अंग्रेजी राज्य के समय भारत की आर्थिक स्थिति परिस्थिति क्या हो गई थी, ठीक है। मतलब अंग्रेजी राज्य के समय भारत की परिस्थिति किस तरह की थी वो आज हम देखने वाले हैं यहाँ पर, ठीक है। ये जो मेन चीज़ें हैं आज हम यहाँ पर आज की क्लास में मेजरली देखने वाले हैं। तो चलिए आइए बिना टाइम को वेस्ट करते हुए हमारी आज की क्लास शुरू कर लेते हैं हम। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे यहाँ पर <clears throat> कि भारत में ब्रिटिश उपनिवेश और पहले के आक्रमणकारियों के बीच मुख्य अंतर क्या था। पहले हम ये समझते हैं, देखिए ऐसा नहीं है कि भारत में पहली बार आक्रमणकारी आए हों, भारत से पहले भी जब ब्रिटिश आए, ब्रिटिश ब्रिटिश से पहले भी मुगलों ने आक्रमण किया, मुगलों से पहले तुर्कियों ने आक्रमण किया, अफगानियों ने आक्रमण किया भारत के ऊपर, ठीक है। तो अलग-अलग तरह के लोगों ने, अलग-अलग तरह के तबके ने भारत पर आक्रमण किया। तो लेकिन ऐसा क्या था जो पिछले सारे आक्रमणों को और अंग्रेजी आक्रमण को या अंग्रेजों द्वारा यहाँ पर आने की प्रक्रिया में अंतर बताता है। तो यहाँ पर हम बात करें भारत के ब्रिटिश उपनिवेशों और पहले आक्रमणकारियों के बीच मुख्य अंतर यह था कि पहले के आक्रमणकारियों में से किसी ने भी भारतीय अर्थव्यवस्था में कोई संरचनात्मक परिवर्तन नहीं किया था और ना ही भारत की धन की लगातार निकासी की थी। मतलब मेन रीज़न ये था कि उनके आने से भारत की अर्थव्यवस्था पर कोई बड़ा फर्क नहीं पड़ा था। उसके पीछे दो तरह के कारण थे। देखिए, दो तरह के आक्रमण हुए थे। एक जो लोग आए भारत से लूटपाट की ओर चले गए, तो एक नियमित धन लेकर गए वो भारत से, ठीक है, एक निश्चित धनराशि बस लेकर गए। दूसरे तरह के जो लोग आए, जैसे हम बात करें दिल्ली सल्तनत में, तो दिल्ली सल्तनत में या मुगल सल्तनत में हम बात करें तो ये लोग आए और ये भारत से लूट कर कुछ नहीं ले गए, बल्कि भारत में ही आकर बस गए, अपना साम्राज्य फैला और भारत में ही चीज़ें रही। मतलब भारत का धन भारत में ही रहा, भारत में ही इन्होंने कई सारी चीज़ें बनाई। तो बेसिकली भारत में जो है एक तरह से पैसे की निकासी बाहर की तरफ नहीं की। ऐसा नहीं है कि पैसा जो है वो भारत का वो यहाँ से वहाँ गया हो, ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। लेकिन अंग्रेज़ों के समय क्या था, अंग्रेज़ों ने भारत की वेल्थ ड्रेनिंग की थी। मतलब भारत का जो पैसा था, भारत का पैसा भारत से निकालकर बहुत बड़े मात्रा में कहाँ पर पहुँचाया गया था, ये बहुत बड़ी मात्रा में पैसा पहुँचाया जा रहा था ब्रिटिश में, ब्रिटेन में, और ब्रिटेन में डेवलपमेंट हो रहा था। तो भारत की जो आर्थिक स्थिति है वो लगातार कमज़ोर होती जा रही थी, ठीक है। क्यों? क्योंकि भारत का पूरा धन ब्रिटिशों द्वारा चूस लिया जा रहा था। वही बात करें इतिहासकारों के अनुसार 18वीं शताब्दी की शुरुआत में भारत का विश्व अर्थव्यवस्था में लगभग 23% का हिस्सा था और भारत को स्वतंत्रता मिलने तक यह हिस्सा केवल 3% रह गया था। तो आप समझ सकते हैं कि किस हद तक भारत को फाइनेंशियली एक्सप्लॉइट किया गया था इन सभी के द्वारा, किस हद तक भारत को फाइनेंशियली एक्सप्लॉइट किया गया था इनके द्वारा। इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है कि जब अंग्रेज आए थे, ब्रिटिशर्स आए थे, उस समय भारत की जो इकोनॉमी थी वो विश्व की इकोनॉमी की 23% थी, लेकिन बाद में मात्र 3% तक सिमट कर रह गई थी। तो किस हद तक भारत का जो है वो शोषण किया गया, इस का अंदाज़ा हम बहुत आसानी से यहाँ से लगा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं अगली न्यूज़ की तरफ, उद्योगों का गिरना। उद्योगों का गिरना, डी इंडस्ट्रियलाइजेशन, किस तरह जो भारत में पहले के उद्योग थे, भारत की जो हस्तशिल्प थी, हस्तकरघा उद्योग थे, उनको किस तरह से अंग्रेज़ों ने क्षति पहुंचाई, ठीक है, अपने व्यापार को भारत में फैलाने के लिए। और इन्हीं उद्योगों के गिरने की वजह से, भारतीय नेटिव इंडस्ट्रीज़ के गिरने की वजह से भारत की जो अर्थव्यवस्था थी वो पूरी तरह से चरमरा गई थी। भारत की जो अर्थव्यवस्था थी वो पूरी तरह से चरमरा गई थी, ठीक है। तो यहाँ पर बात करें, सस्ते ब्रिटिश निर्मित कपड़े ने भारतीय बाजार पर कब्जा कर लिया था और 80% टैरिफ भारतीय वस्त्र पर लगाए गए ताकि भारतीय कपड़ा अब सस्ता ना हो सके। मतलब होता क्या था कि जैसे भारतीय हथकरघा उद्योग तो था और ब्रिटिशर्स अपना क्या हुआ, ब्रिटिश में बनाया हुआ सस्ता माल बेचते थे, तो जितने भी टैक्सेस थे वो भारतीय उद्योगों पर लगाए जाते थे, भारतीयों द्वारा भारतीयों के प्रोडक्ट पर लगाए जाते थे, ठीक है। लेकिन वही टैक्सेस जो थे, टैरिफ जो थे, वो ब्रिटिश पर नहीं लगाए जाते थे, ब्रिटिश उद्योगों पर या प्रोडक्ट पर नहीं लगाए जाते थे। क्यों? क्योंकि इससे क्या होता था कि भारतीय प्रोडक्ट अब टैरिफ लगेंगे तो महंगे बिकना पड़ता है मजबूरी में, तो महंगे बिकने की वजह से उनकी मांग कम हो गई और ब्रिटिश के जो कपड़े थे वो सस्ते होते थे, उन पर टैरिफ कम लगाया जाता था, जिस वजह से वो और सस्ते हो जाते थे और उनकी मांग भारत में बढ़ती गई लगातार। इस वजह से भारतीय उद्योग जो है वो चौपट होते चले गए, ठीक है। और नए शुरू किए गए रेल नेटवर्क ने यूरोपीय उत्पादों को देश के दूरस्थ कोनों तक पहुंचाने में मदद की और निर्यातक से भारत एक शुद्ध आयातक बन गया। मतलब भारत पहले जो एक निर्यातक हुआ करता था, अब वह मात्र एक आयातक बनकर रह गया था। आगे बात करते हैं उद्योगों के गिरने में एक और जो मेन कड़ी थी वो ये होती थी कि आधुनिकी आधुनिक औद्योगिकीकरण की दिशा में कोई पहला कदम नहीं लिया गया। वेरी गुड इवनिंग सभी बच्चों को एक बार फिर से, है ना। या सभी लोग प्लीज़ एक बार जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, साथ ही अपने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर शेयर भी कर दो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो है वो जुड़ सके। Very good evening, very good evening everyone once again. चलिए, तो औद्योगिक आधुनिक औद्योगिकीकरण की दिशा में कोई पहला कदम नहीं लिया गया, मतलब अब भारत को मॉडर्न इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ बिल्कुल नहीं ले जाया गया, ठीक है। अब भारत को मॉडर्न इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ नहीं ले जाया गया तो इससे कहीं ना कहीं जो क्षति थी बड़े पैमाने पर भारत को हुई। क्यों? क्योंकि भारत में बड़े स्तर की, उच्च स्तर की मॉडर्नाइज्ड जो चीज़ें हैं, मॉडर्नाइज जो इंडस्ट्रीज़ है वो भारत तक नहीं पहुंच पाई थी, ठीक है। और पारंपरिक आजीविका का नुकसान भारत में औद्योगिक भारत में औद्योगिकरण की एक प्रक्रिया के साथ नहीं बल्कि कारीगर इससे बेरोजगार होते चले गए और उन्हें कृषि की ओर वापस लौटना पड़ा। मतलब उनके पास किसी भी तरह के दूसरे ऑप्शन नहीं रह गए तो और उन्हें खेती की तरफ दौड़ना पड़ा था। अब हम देखेंगे कि किस तरह ब्रिटिशर्स ने पहले आकर भारतीय उद्योग धंधों को चौपट किया, तो उद्योग धंधे चौपट होने की वजह से भारतीय लोग जो थे वो वापस से खेती पर आ गए। फिर हम पुनः देखेंगे कि किस तरह से ब्रिटिशर्स ने भारत में खेतियों को भी नुकसान पहुंचाया, भारत की खेतियों को भी क्या पहुंचाया, नुकसान पहुंचाया गया। मतलब आ, किसी भी तरह से कहीं भी कोई इसको भारतवासियों के लिए ब्रिटिशर्स ने रहने नहीं दिया था, कहीं पर भी ग्रोथ करने के लिए, कहीं पर भी डेवलपमेंट के लिए यदि बात की जाए तो, ठीक है। और तो इस तरह से भारत में अर्बनाइजेशन की जगह किसकी वृद्धि हो गई थी भाई, ग्रामीणीकरण की वृद्धि हो गई थी। जो विलेज थे, रूरलाइजेशन था, वो भारत में और बढ़ गया था ब्रिटिशर्स के आने के बाद। मतलब लोग ये बोलते हैं कि ब्रिटिशर्स आने के बाद पाश्चात्य संस्कृति आई, मॉडर्नाइजेशन हुआ। तो इस चीज़ को यदि हम बेसिकली समझें, थोड़ा सा लोअर लेवल पर समझें तो ऐसा नहीं है, ठीक है। मुख्य चीज़ क्या है कि भाई भारत, ब्रिटिशर्स के भारत आने पर मॉडर्नाइजेशन तो नहीं बढ़ा था, ठीक है, लेकिन रूरलाइजेशन जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, ग्रामीणीकरण जो है वो बहुत ज़्यादा होने लगा था। आगे बढ़ते कृषकों की दशा। अब देखिए हमने अभी क्या देखा कि लोग उद्योग धंधे चौपट किए तो लोग किसकी तरफ दौड़े, अपनी खेती की तरफ दौड़े। अब गवर्नमेंट क्या करती है, भारत अंग्रेजी सरकार क्या करेगी, अब उद्योग धंधों के बाद ही किसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगी, कृषि को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगी और कृषकों की जो अर्थव्यवस्था है वो बद से बदतर होती चली जाएगी। तो सबसे बड़ा कारण जो है कृषकों की अर्थव्यवस्था का, यदि मैं बात करूँ तो दो होंगे। पहला कारण तो होगा राजस्व वसूलना, लगान वसूलना अनियंत्रित तरीके से, और दूसरा जो सबसे बड़ा कारण होगा वो होगा खेती पर जो खाद्य फसल ना उगाने देने की तुलना में कई और दूसरी फसलों को उगाए देने पर जो है फोर्स करना। ठीक है, तो राजस्व के बड़े हिस्से को हासिल करने की दिलचस्पी रखने वाली सरकार ने बड़े हिस्से में स्थायी बंदोबस्त प्रणाली लागू कर दी और भूमि पर उत्पादकता में सुधार पर सरकार द्वारा बहुत कम खर्च किया गया। मतलब बेसिकली बात की जाए तो बेटरमेंट के ऊपर, सुधार कार्य के ऊपर अंग्रेजी सरकार के द्वारा कुछ भी खर्च नहीं किया जाता था और जो भी खर्च किया जाता था वो थोड़ा बहुत होता था। क्लियर। इसके अलावा उनका जो मुख्य उद्देश्य होता था वो राजस्व से जितनी ज़्यादा से ज़्यादा राशि हो वो भारतीय कृषकों से वसूल सकें। ठीक है, और किसानों को सह साहूकारों से धन उधार लेना पड़ता था, क्यों? क्योंकि उन्हें राजस्व चुकाना होता था। ठीक है, तो उस वजह से वो साहूकार के भी गुलाम बनते जा रहे थे और इस तरफ से वो अंग्रेजी सरकार द्वारा चूज भी लिए जा रहे थे। तो ऐसा मान सकते हैं कि दोहरी मार जो है वो किसानों के ऊपर पड़ रही थी, जिससे किसानों की हालात बद से बदतर होते चले गए। अब इसी बीच बिचौलियों का उदय होता है। ठीक है, जो पुराने जमींदार थे, साहूकार थे, उनको हटाकर बिचौलियों जो मीडिएटर्स होते हैं, ठीक है ना, उनका जो है इंटरमीडिएटर्स जो होते हैं उनका जो है उदय होता है और उनकी उदय होने की वजह से जो हालात हैं वो बद से बदतर अब होते चले जाएंगे। जो हालात हैं वो और बिगड़ते हुए चले जाएंगे। हम देखेंगे कि ब्रिटिश आर्थिक नीति ने एक नए जमींदार के उदय को प्रेरित किया, क्योंकि उच्च राजस्व मांगों ने पारंपरिक जमींदार को अपनी ज़मीन बेचने के लिए क्या कर दिया था, मजबूर कर दिया था। क्यों? क्योंकि इतनी ज़्यादा राजस्व होता था कि पारंपरिक जमींदार जो है उसे नहीं चुका पाते थे, इसलिए वो क्या करते थे, अपनी ज़मीनें बेच देते थे। तब एक नए तरीके की ज़मींदारी प्रणाली जो है यहाँ पर चालू हो जाएगी। हम देखेंगे एक नई तरीके की ज़मींदारी प्रणाली, और ये नई तरीके की ज़मींदारी प्रणाली किसानों को और हद पर क्या करने लगेगी, एक्सप्लॉयटेशन करने लगेगी, शोषण करने लगेगी। अब अमीर धन उधारदाताओं ने अन्य लोगों की एक ज़मीन को खरीदा और बिचौलियों की वृद्धि का जो है इसमें प्रसार कर दिया, और 1815 तक बंगाल में कुल भूमि का आधा हिस्सा नए हाथों में चला गया था। चूँकि ज़मीनों की मांग अधिक थी इसलिए कीमतें भी बढ़ गई थी। तो आपको यहाँ पर समझना होगा कि 1815 तक स्थिति ऐसे आ चुकी थी कि जो पुराने ज़मींदार थे उनके हाथों से पूरी अपनी ज़मीन निकल गई थी और पचासी प्रतिशत, लगभग पचास प्रतिशत की जो ज़मीन थी वो पूरी तरह से नए हाथों में चली गई थी, नए मालिकों के पास वो पहुंच गई थी। तो स्थितियां जो है वो काफ़ी ख़राब होती चली गई। अब आगे की बात करें तो कृषि की बिगड़ती दशा और गतिरोध क्या क्या थे, मुख्य रूप से हम देखें कि ऐसी कौन कौन सी चीज़ें थीं जो कृषि की बिगड़ती दशा को सुधार नहीं पाए और इस हालात को और ख़राब करते चले गए। तो यहाँ पर बात करें, कृषक के पास कृषि में निवेश करने के लिए कोई धन नहीं होता था। क्यों? क्योंकि राजस्व वसूलने के बाद, वसूल लेने के बाद उनके पास केवल इतना ही धन रह जाता था कि वो अपने दो दो वक्त की रोटी खा सके, मतलब वो अपना पेट भर सके। इससे ज़्यादा तो उनके पास धन रह ही नहीं जाता था। तो वो अपना बेटरमेंट तो किसी भी तरह से कर ही नहीं सकते थे। और बहुत सारे किसानों की तो ये हालत थी कि उनके पास अपना पेट भरने के लिए भी, अपने परिवार का लालन पोषण करने के लिए भी प्रॉपर रिसोर्सेज नहीं रह जाते थे। ठीक है, तो कृषकों में निवेश करने के लिए ना तो कोई साधन था और ना ही कोई प्रोत्साहन था। तो सरकार ने कृषि पर बहुत कम खर्च किया और कृषि की अधिकता से ऋणग्रस्तता बढ़ती गई। अब चूंकि ऋणग्रस्तता बढ़ रही थी तो लोगों का मन जो है वो कृषि की तरफ से भी हटने लगा, लोग जो है वो कृषि से भी दूर जाने लगे और इसने कंडीशन और ख़राब कर दी भारत की। ठीक है, अब आगे जाकर कंडीशन क्या हो बनती है कि जब ऐसा समय आने लगा तो ऐसे समय में जब दुनिया भर में आधुनिकीकरण हो रहा था, भारतीय कृषि तकनीकी रूप से स्थिर थी। क्यों? क्योंकि ब्रिटिश सरकार के द्वारा भारतीय कृषि को बढ़ाने के लिए या भारतीय कृषि के आधुनिकीकरण के लिए या भारत के आधुनिकीकरण के लिए किसी भी तरह के कोई कदम नहीं लिए जा रहे थे। अंग्रेज़ों का जो पूरा ध्यान केंद्रित था वो ये था कि भारत से जितना ज़्यादा से ज़्यादा धन हो वो सोख कर ब्रिटेन भेजा जा सके, जितना ज़्यादा से ज़्यादा भारत की धन हो, ऊर्जा संपत्ति हो, वो निकाल कर कहाँ पर भेजी जा सके, बाहर ब्रिटेन में भेजी जा सके। ठीक है, और उसी समय अकाल और गरीबी की मार जो है वो भारतीय लोगों पर पड़ी। तो 1850 और 1900 के बीच लगभग 2.8 करोड़ लोग जो है वो अकाल में मारे गए थे। तो इन 50 सालों तक भयंकर लगातार अकाल पड़ते रहे और इन अकालों ने भारत की स्थिति जो है वो बद से बदतर कर दी और भारत जो है गरीबी और खस्ता हाल से जूझने लगा। अब भारतीय कृषि का व्यवसायीकरण किया गया। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर चीज़ें अब तक तो ये थी कि चलिए भारतीय लोग जो है वो अन्न उगा रहे थे, लेकिन अंग्रेज़ों ने अपने फ़ायदे के लिए हद तब कर दी जब भारतीय कृषि का व्यवसायीकरण उनके द्वारा किया जाने लगा। अब भारतीय कृषि का जब व्यवसायीकरण किया जाने लगा तो उसमें क्या किया गया ब्रिटिशर्स के द्वारा, इसमें व्यवसायीकरण में क्या होता था कि भाई 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में एक और महत्वपूर्ण प्रवृत्ति कृषकों के व्यवसायीकरण का उद्भव थी। कुछ विशेष फसल जो है वो गांव में खपत के लिए नहीं बल्कि राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बिक्री के लिए उगाई जाने लगी, जैसे कपास, जूट, मूंगफली, तिलहन, गन्ना, तंबाकू आदि, है ना। और भारतीय किसानों के लिए व्यवसायीकरण एक मजबूर प्रक्रिया बन गई थी। होता क्या था, भारतीय अंग्रेजों, भारतीय किसानों को मजबूर किया जाता था कि वो अपने ज़मीन पर खाद्य फसल ना उगाकर जो है व्यापारिक फसल उगाए। क्यों? क्योंकि व्यापारिक फसलों की मांग जो है वो ज़्यादा थी अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में और उन्हें बेचने पर अंग्रेज़ों को ज़्यादा फ़ायदा मिलता था। ठीक है, तो इस वजह से भारतीय किसानों के ऊपर दबाव डाला जाता था कि वो क्या करें, इस तरह की फसलें उगाएं। ठीक है, अब इस तरह की फसलें उगाने के दो नुकसान थे। पहली चीज़ तो ये था कि अंग्रेज़ जो है वो भारतीय किसानों से बहुत कम कीमत पर इन सभी वस्तुओं को खरीद लेते थे।
अंग्रेज जो थे वो भारतीयों से, भारतीय किसानों से इन सभी चीज़ों को बहुत कम कीमत पर खरीद लेते थे। दूसरी नुकसान ये था कि भाई भारतीय जो ज़मीन थी वो पूरी तरह से उपजाऊ क्षमता जो है वो उसकी घटती चली गई इन सभी चीज़ों की वजह से। तो ले दे के जो दोहरा नुकसान, जो दोहरी मार भारतीयों पर पड़ी, उसने भारतीय कृषकों को भी पूरी आर्थिक रूप से तोड़कर रख दिया था। इसके अलावा कुछ अन्य कारण भी हैं जिसने भारतीय कृषि को, भारतीय अर्थव्यवस्था को बुरे तरीके से चोट पहुंचाई। बहुत सारे ऐसे कई कारण हैं जिन्हें हम डिस्कस करते हैं यहाँ पर। तो जो भारत की कपड़ा प्रतियोगिता का विनाश था, है ना, डिस्ट्रक्शन था, वो भी औद्योगिकीकरण का एक मुख्य उदाहरण था। मतलब पूरी तरह से भारतीय कपड़ा उद्योग को तबाह कर दिया गया था। भारत का जो हस्तशिल्प था, भारत का जो हथकरघा उद्योग था, ठीक है, भारत का जो खाद्य उद्योग था, उसको पूरी तरह से अंग्रेज़ों ने चौपट कर दिया था। ठीक है, अंग्रेज़ों के सस्ते मशीनों के बने हुए कपड़ों के आगे वो टिक नहीं पाए। ठीक है, क्योंकि ये महंगे होते थे, क्योंकि इसके ऊपर टैरिफ बहुत ज़्यादा लगाया जाता था सरकार के द्वारा, और वहीं ब्रिटिश द्वारा बनाए गए कपड़ों पर वहाँ से आयात किए गए कपड़ों के ऊपर टैरिफ कम लगाया जाता था, जिससे वो कंपैरेटिवली सस्ते होते थे और लोग उन्हें की तरफ ज़्यादा आकर्षित होने लगे। ठीक है, वही बात किया जाए, एक संपन्न जहाज़ निर्माण उद्योग को कुचल दिया गया। कंपनी द्वारा अनुबंधित ब्रिटिश जहाज़ों को व्यापार मांगों पर एकाधिकार दिया गया था, जबकि यहाँ तक कि तट के किनारे भारतीय व्यापारी जहाज़ों को भारी करों का सामना करना पड़ता था। तो होता क्या था, भारत का जो फलता फूलता अपना एक जहाज़ उद्योग था, उस जहाज़ उद्योग को भी नुकसान पहुंचाया गया। ठीक है, और इस हद तक नुकसान पहुंचाया गया भाई कि जो भारतीय उद्योग थे वो पूरी तरह से चौपट हो गया। दूसरी चीज़ जो थी कि भारतीय लोगों को या भारतीय जहाज़ जो सामान लेकर आते थे उनके ऊपर भारी कर लाद दिए जाते थे, और पूरी तरह से ये कोशिश की जाती थी कि जो अंग्रेजी जहाज़ है उनका ही उपयोग किया जा सके। तो एक तरह से एक्सप्लॉयटेशन यहाँ पर भी अंग्रेज़ों ने भारतीयों का करने की कोशिश की। अंग्रेज़ों ने भारतीय इस्पात उद्योग को बढ़ने नहीं दिया और बहुत कठोर नियम इस पर लगा दिए गए। तो मतलब चारों तरफ से भारत भारत का जो है घेरा ब्रिटिशर्स के द्वारा किया गया और कहीं भी ऐसा मौका नहीं दिया गया जहाँ पर भारतीय लोग जो हैं वो उठकर खड़े हो पाएँ और भारतीय लोग अपनी आर्थिक स्थिति को अच्छा कर पाएँ। तो बेसिकली ये सभी नीतियाँ थी, क्रमबद्ध तरीके से भारत को तोड़ा गया। सबसे पहले यदि हम बात करें तो सबसे पहले भारत को क्या किया गया भाई, उद्योगों को नष्ट किया गया। भारतीय कपड़ा उद्योग हो, हथकरघा उद्योग हो, जो भी उद्योग थे भारत के, उनको नष्ट किए गए। तो भारतीय लोग जब दुनिया औद्योगिकीकरण की तरफ जा रही थी, शहरी शहरीकरण की तरफ जा रही थी, इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ जा रही थी, उस समय भारत में उल्टी प्रक्रिया हो रही थी कि लोग गाँवों की तरफ वापस आ रहे थे उद्योगों को छोड़कर, अपनी खेती में जुट रहे थे। क्यों? क्योंकि अंग्रेजों ने उद्योगों का पूरी तरह से विनाश कर दिया था। वहीं बात करें जब खेती की बात करें तो खेती में भी लगान, अत्यधिक लगान वसूल कर खेती को नुकसान पहुंचाया गया। उसके अलावा उसका औद्योगिकीकरण कर कर ज़मीन को, लोगों को अत्यधिक नुकसान अंग्रेजों के द्वारा पहुंचाया गया। तो इन नीतियों की वजह से इकोनॉमिक स्थिति जो थी वो भारत की पूरी तरह से गिरती गई। और जैसे कि हमने पढ़ा था कि अंग्रेजों के आने के समय भारत जो तेईस प्रतिशत कंट्रीब्यूट करता था विश्व अर्थव्यवस्था का, अब वह मात्र तीन प्रतिशत रह गया था।
अब जो औपनिवेशिक शोषण की ब्रिटिश योजना में भारतीय व्यापारियों, सहकारों और बैंकरों की भूमिका उपयुक्त थी। मतलब इतनी जो लोग थे ये पूरी तरह से अंग्रेज़ों का सपोर्ट एक तरह से कर रहे थे। भारतीय साहूकारों ने किसानों को ऋण प्रदान किया और इस प्रकार राजस्व के राज्य संग्रहण की सुविधा दी जाती थी। और भारतीय व्यापारियों ने आयातित ब्रिटिश उत्पादों को दूर दराज के कोनों में पहुंचाया। तो इस तरह से एक सिस्टम बन गया जिससे लोगों ने या कुछ विशेष तबके, भारत के कुछ विशेष तबके ने ब्रिटिश की मदद की, ब्रिटिशर्स को आगे बढ़ाने के लिए ये सब काम किए। आगे हम बात करते हैं कि 19वीं सदी के उत्तरार्ध में, 19वीं सदी के उत्तरार्ध में भारत, उत्तरार्ध में भारत में आधुनिक मशीनों से आधारित उद्योगों आने लगे थे और भारतीय कपास उद्योग की मिलें जो अठारह सौ तिरपन में बॉम्बे में स्थापित की गई थी, लेकिन उद्योग ब्रिटिश प्रबंधन द्वारा किया जाता था और ये पूरी तरह से ब्रिटिश स्वामित्व में ही रह गया था और उन्हीं की नीतियों के अंदर दबा और कुचला रहा। वहीं उच्च लाभ, सस्ते श्रम की उपलब्धता और आसानी से उपलब्ध कच्चे माल की संभावना के कारण इस समय भारत में विदेशी पूंजी की जो है वो भीड़ थी। कार और भारी उद्योगों और बिजली उत्पादन की उपेक्षा की गई और कुछ अन्य क्षेत्रों में दूसरों की तुलना को अधिक महत्व दिया गया। बेसिकली इम्बैलेंसिंग की सिचुएशन यहाँ पर बनी रही, ठीक है। जो बड़े उद्योग थे उनको अहमियत दी गई, ठीक है, लेकिन भारत में उनको नहीं आने दिया, जिस वजह से जो भारत का औद्योगिक विकास था वो उस तरह से नहीं हो पाया जिस तरह से होना चाहिए था, ठीक है। मतलब एक्सप्लॉयटेशन जो था वो अपने चरम पर रहा, ठीक है। अब कुछ राष्ट्रवादी थे जिन्होंने औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था की आलोचना की। तो बात करें प्रारंभिक में बुद्धिजीवियों ने इस उम्मीद में कि ब्रिटिश शासन का समर्थन किया कि देश का आधुनिकीकरण करेगा। 1860 के दशक के बाद राजनीतिक रूप से जागरूक लोगों में ये मोह भंग हो गया। मतलब इनिशियली लोगों को ये लगता था कि जो ब्रिटिशर्स होंगे वो भारत का औद्योगिकीकरण करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये पाश्चात्य संस्कृति से आए तो पाश्चात्य तरफ हम बात करें यूरोप में इंडस्ट्रियलाइजेशन बहुत तेज़ गति से हो रहा था, तो लोगों को ये लगता था कि ब्रिटिशर्स के आने से भारत में भी ये सारी चीज़ें होंगी, ठीक है, भारत का भी जो है वो औद्योगिकीकरण होगा। लेकिन 1860 तक का वो समय था जब लोगों को ये रियलाइज़ हो गया कि ब्रिटिशर्स किसी भी तरह का डेवलपमेंट यहाँ नहीं करने वाले, वो सिर्फ भारत का एक्सप्लॉयटेशन करने के लिए आए हैं। वही आगे की बात करें, ठीक है, आ, कुछ नेताओं की यदि हम बात करें, कुछ बुद्धिजीवियों की बात करें तो दादा भाई नौरोजी ने अंग्रेज़ों द्वारा धन निकासी के सिद्धांत को सामने रखा। अन्य न्यायिक विश्लेषण भी किए गए, चाहे वो गोविंद रानाडे हो, है ना, रमेश चंद्र दत्त हो, इन सभी ने इन चीज़ों को सामने रखा और इनका खुलकर विरोध भी किया, ठीक है। इसके अलावा बात की जाए इन राष्ट्र राष्ट्रवादी आर्थिक विश्लेषकों ने अपने अध्ययन से ये सिद्ध किया कि किस प्रकार अनाज व कच्चे माल के रूप में भारत का धन इंग्लैंड जाता है और फिर किस प्रकार वह विनिर्मित उत्पादों के लेकर भारत आता है। इसके अनुसार भारतीय धन इंग्लैंड पहुंचकर वापस आता है तथा पुनः उसे यह पूंजी के रूप में लगा दिया जाता है। इस प्रकार देश में दुष्चक्र जो है वो बन चुका था। मतलब बेसिकली होता क्या था, भारतीय किसानों से, भारतीय व्यापारियों से कच्चा माल बहुत ही कम दामों में लिया जाता था, उस कच्चे माल को इंग्लैंड भेजा जाता था, वहाँ पर उस सस्ते खरीदे हुए कच्चे माल से चीज़ें बनाई जाती थी और उन्हीं चीज़ों को वापस भारतीय बाज़ार में बेचने के लिए उपलब्ध करा दिया जाता था। मतलब एक दोहरी मार जो है भारतीयों के ऊपर पड़ रही थी एक तरह से, और भारतीय अर्थव्यवस्था जो है चौपट होती जा रही थी। तो दोस्तों बेसिकली तो हमने यहाँ पर एक सिस्टम समझा आज की क्लास में कि किस तरह अंग्रेज़ों के आने से भारत की अर्थव्यवस्था जो है वो टूटती चली गई। देखिए यहाँ पर जो है आज जो हम क्लासेस अब कर रहे हैं, कुछ चार पांच क्लासेस जिसमें हम अलग अलग एस्पेक्ट को देख रहे हैं। जैसे हमने पिछले से पिछली क्लासेस में देखा कि किस तरह एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स हुई, उसके बाद हमने क्या क्या देखा कि सिस्टम्स किस तरह चलता रहा। आज हमने देखा कि इकनॉमी में किस तरह अंग्रेज़ों के आने का फ़र्क पड़ा। तो अब ये जो लास्ट क्लासेस हैं इनमें हम कुछ इस तरह की चीज़ें जो है वो आप सभी के साथ टाइम बाय टाइम डिस्कस करने वाले हैं, क्लास बाय क्लास डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें कि आ, सारी के सारे एस्पेक्ट जो हैं वो क्लियर होते चले जाएंगे। तो guys thank you very much आज की क्लास के लिए। कल फिर मिलते हैं। इसके अलावा मैं बता दूं कि आज रात को साढ़े दस बजे आपको एक क्लास मिलेगी जिसमें हम वीकली करंट अफेयर को भी डिस्कस करेंगे। So thank you guys, thank you very much.